नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी दोस्तों को। Raj bora का आज हम बनाएंगे गांव का भुना हुआ बकरा। दोस्तों एक किलो हमारा गांव का देसी भुना हुआ बकरा है, बिल्कुल चूल्हे में बनाएंगे। आपको ले चलते सीधे Raj bora khazana यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ये रहा हमारा एक किलो बकरा भुना हुआ, जो हमने अच्छे से भून के रफली उसको कटिंग कर रखी है। दोस्तों आपको दिखा देते हैं। और ये देखिए, और हमारा प्रेशर कुकर चढ़ चुका है। देखिए सबसे पहले प्रेशर कुकर चढ़ाएंगे चूल्हे में और उसके बाद इसमें ऑयल डालेंगे दोस्तों सरसों का। देख सकते हो ढाई सौ एम एल हमारा सरसों का ऑयल पड़ेगा और उसी हिसाब से हमारा ये देखिए मसाला इंक्लूड है। देख लो बिल्कुल एथेंटिक रेसिपी है Raj bora की चूल्हे वाले। और दोस्तों रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर करिएगा। ये देखिए बिल्कुल mutton है एकदम फ्रेश, आपके लिए स्पेशल जो लाए हैं Raj bora आज का रेसिपी, आज का ब्लॉग है बहुत ही शानदार और जायकेदार और बिल्कुल प्योर पहाड़ी वर्जन है। सूखा बनेगा mutton भुना, देख सकते हो mutton भुना मसाला बनेगा, मसाला खड़े मसाले और उसके बाद हरी मिर्ची का दे तड़का मारा, ऊपर से प्याज जो हमने जूलियन काट रखा उसको फड़का मारेंगे दोस्तों। देख सकते हो ये देखिए जूलियन कटा हुआ प्याज का फड़का रहेगा, एमडीएच का तड़का रहेगा आपके लिए स्पेशल। देख सकते हो ढेर सारा प्याज और साथ में हमारे एथेंटिक मसाले। वाह क्या स्वाद, वाह क्या स्वाद, आप बोलते रहेंगे खाया तो खाया। भुना हुआ बकरा Raj bora के हाथ से ही खाएंगे दोस्तों। देख सकते हो चूल्हे वाला टेस्ट है, बहुत ही शानदार जायका और एकदम स्लो फायर में पकेगा। चार से पाँच सीटी लगाएंगे और हमारा दनादन दनादन mutton मसाला एकदम भुना हुआ तैयार हो जाएगा। ये रहा हमारे मसाले, उसके ऊपर टमाटर प्यूरी और दो डालेंगे मीट मसाला दोस्तों, और उसके ऊपर नमक शमक हल्दी देगी कश्मीरी मिर्च और धनिया और जीरा और गर्म पानी डालेंगे। एथेंटिक रेसिपी है तो गर्म पानी से इसको मसाले को भिगा देंगे, देख सकते हो। और ये रहा हमारा mutton, बिल्कुल शानदार और जानदार टेस्टी के साथ Raj bora आपके लिए लाए हैं mutton भुना मसाला। भुना हुआ बकरा तो है और mutton भुना मसाला भी बनाएंगे दोस्तों। देख सकते हो बिल्कुल एथेंटिक पहाड़ी वर्जन है, पहाड़ी रेसिपी है, शानदार रेसिपी, जानदार टेस्ट, चूल्हे का बिल्कुल जायका रहेगा, शानदार फ्लेवर रहेगा। और हम आपके लिए हमेशा की तरह बिल्कुल एथेंटिक चूल्हे वाली रेसिपी लाए दोस्तों। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा Raj bora khazana, और आप यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं Raj bora 2390। हमारी एथेंटिक रेसिपियों के लिए ज़रूर ट्राई करिएगा। एक एक दो दो करके mutton के पीसेस डालेंगे प्रेशर कुकर में और शानदार तरीके से इसको कलचे से भूनेंगे और चलाएंगे। देख सकते हो बहुत ही जायकेदार शानदार फ्लेवरफुल जो हम बनाएंगे mutton भुना। अच्छे से एकदम ऐसे भूनना, बिल्कुल रगड़ा बना देना इसको भून भून के। देख सकते हो ये देखिए mutton को अच्छे से भूनना है जो इसके स्वाद है भुनाई में, वही तरीका हमने आजमाया। बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है। एक बार इस तरह आप ज़रूर ट्राई करिएगा राज बोरा की एथेंटिक चूल्हे वाली रेसिपी mutton भुना मसाला। जायकेदार, बहुत ही शानदार, लजीज स्वाद के साथ जो टुडे स्पेशल है दोस्तों आपके लिए हम लाए हैं राज बोरा mutton भुना मसाला। देख सकते हो बिल्कुल एथेंटिक प्योर पहाड़ी वर्जन है। साथ में आप लोगों का प्यार हमें मिलता रहे दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करेगा फैमिली के साथ, ज़रूर फ्रेंडों के साथ। और रेसिपी बिल्कुल एथेंटिक है, पहाड़ी वर्जन है, पहाड़ी रेसिपी है, चूल्हे में बनाया जाएगा, देख सकते हो। बिल्कुल शानदार, जानदार, लजीज स्वाद के साथ आपके लिए हम लाए हैं और हमेशा की तरह लाते रहेंगे। और ये देखिए, जो मसाला हमने भिगाया था कटोरी में वो डाल दिया। अब मसाले को अच्छे से भूनना है, पानी तो डालना नहीं है, हल्का अगर डालना चाहो तो मसाले वाला पानी डालो और इसमें चार से पाँच सीटी लगाएंगे। उसके बाद हमारा mutton भुना मसाला देखिए क्या लजीज, क्या शानदार टेस्ट स्वाद के साथ हमारा तैयार हो जाएगा। सर्विंग करेंगे तीन लोगों में, चावल के साथ, रोटी के साथ आप खा सकते हो दोस्तों, या स्नैक्स में भी ले सकते हो। देख सकते हो बिल्कुल mutton भुना मसाला हमारा तैयार हो चुका है एकदम लजीज शानदार टेस्ट के साथ। और इसी के साथ राज बोरा का आपको प्यार भरा नमस्कार, धन्यवाद मित्रों। रेसिपी ज़रूर शेयर करिएगा।